सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल zaayega Seller Gyan को और बेल बटन पे क्लिक करें हमारे ecommerce रिलेटेड वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। जैसे मैंने पिछले वीडियो में आपको बताई थी कि बहुत जल्दी आप सबके लिए एक Shipping Solution लाने वाली हूँ, तो इस वीडियो में आपको पता चलेगा कौन सी लॉजिस्टिक प्लेटफॉर्म है जहाँ से आप इजीली एंड इकोनॉमिकली आप ऑर्डर शिप कर पाएंगे। तो दोस्तों, अगर आप अमेजन से सेल्फ शिप करते हैं या फिर आप ईबे से ऑर्डर शिप करते हैं या फिर आपका website है जहां से आप ऑर्डर डिस्पैच करते हैं, ऑर्डर शिपमेंट करते हैं, आप काफ़ी सारे चैलेंजेस फेस करते होंगे। जैसे कि आप, अ, कोई भी कुरियर कंपनी के साथ अगर अकाउंट ओपन करना चाहते हैं तो उसमें आपको मिनिमम कमिटमेंट देना पड़ता है। एक न्यू सेलर के लिए जो बहुत ही हेडेक वाली बात है। अ, काफ़ी सारे कुरियर्स है जो आपको मंथली कमिटमेंट टेन थाउजेंड भी मांगते हैं। ऊपर से आपको पिकअप में कभी-कभी इशू आती है, कभी-कभी रिटर्न पिकअप जो कस्टमर रिटर्न होता है वो भी पिकअप नहीं हो पाता है। तो ये सारे प्रॉब्लम जो है आप फेस करते हैं हर रोज़। कभी-कभी कुरियर्स में, अ, आपको शिपमेंट कॉस्ट बहुत ज़्यादा पड़ता है। तो ये सारे जो प्रॉब्लम्स है इसके लिए मैं सोल्यूशन लाई हूँ। तो एक third party courier service partner के साथ हमारे टाई अप हो चुका है। तो वो थर्ड पार्टी Shipping Solution का नाम है ई कुरियर्स। तो इन शॉर्ट मैं आपको बता देती हूँ तो इसमें आपको क्या-क्या बेनिफिट मिलने वाला है। अगर आपको कोई भी डोमेस्टिक शिपमेंट करना है तो आप इस प्लेटफॉर्म के थ्रू शिपमेंट भेज सकते हैं। आपको अगर इंटरनेशनली आपका प्रोडक्ट शिपमेंट करना है तो वो भी आप उसका भी सुविधा आप ले सकते हैं। अगर आपको इंपोर्ट कराना है कहीं से, कहीं बाहर से आपको प्रोडक्ट इंपोर्ट कराना है या फिर आप कहीं बाहर आपको एक्सपोर्ट करना है, इस प्लेटफॉर्म के थ्रू कर पाएंगे। फिर अगर आपको कोई भी शिफ्टिंग कराना है तो पैकर्स एंड मूवर्स का भी सुविधा आप डिस्काउंट रेट में ले सकते हैं इस प्लेटफॉर्म से। और लास्टली अगर आप कोई भी पैकेज मटेरियल आपको चाहिए उसका भी सुविधा ले पाएंगे। तो दोस्तों, इस प्लेटफॉर्म में आप एक साथ डिस्काउंट रेट में कुरियर्स को कंपेयर कर पाएंगे। कुरियर का रेट आप वहाँ पे देख सकते हैं सारे कुरियर्स का। अभी कुरियर्स क्या-क्या अवेलेबल है मैं आपको बता देती हूँ। अ, कुरियर्स आपको मिलेंगे जैसे, अ, फेडेक्स है, एरामेक्स है, फिर डीटीडीसी का डॉट जॉट है, डिलीवरी है, ईकॉम एक्सप्रेस है, फिर उसके बाद गति है, एक्सप्रेस भी है। कुछ ऐसे कुरियर्स भी है जो टीयर टू और टीयर थ्री सिटी में जिनका पहुंच है। तो सारे कुरियर मिला के approx eighteen thousand pin code cover हो रही है। तो आप इजीली टीयर टू और टीयर थ्री सिटी में भी ऑर्डर शिपमेंट कर पाएंगे। तो ऐसे दोस्तों बहुत सारे प्लेटफॉर्म्स ऑलरेडी है, अवेलेबल है। अ, सिर्फ यही एक अकेला प्लेटफॉर्म नहीं है जो ये स-, सारी सुविधा आपको दे रही है। अ, लेकिन इसमें एक बेनिफिट है ज़ीरो मंथली सर्विस फी। जो बाकी सारे प्लेटफॉर्म आपसे मंथली एक फ़ी डिमांड करती है, मंथली एक फ़ी रहता है जो आपको पेमेंट करना होता है हर मंथली सर्विस लेने के लिए, तो यहाँ पे वो आपको नहीं देना पड़ेगा। जैसे आप वॉलेट यूज़ करते हैं आप वॉलेट में पहले पैसा डालते हैं, फिर उसके बाद यूज़ करते हैं, फिर जब वॉलेट बैलेंस ख़त्म हो जाता है फिर आपको रिचार्ज करना पड़ता है। वैसे ही आपको शिपमेंट के लिए आपको यहाँ पे वॉलेट बैलेंस भरना है। इसमें आपको कोई भी मंथली फ़ीस नहीं देना पड़ेगा। सिर्फ आपको एक, जब आप अकाउंट ओपन करेंगे सिर्फ आपको एक सिक्योरिटी डिपॉजिट देना है कुछ फाइव हंड्रेड रुपीज़ का, और जो रिफंडेबल भी है। आप जब अकाउंट बंद करेंगे, आप अगर अकाउंट बंद करना चाहते हैं तो वो फाइव हंड्रेड रुपीज़ रिफंड हो जाएगा आपको। तो बस एक यही एक्सपेंस है आपको लगेगा, रिफंडेबल फाइव हंड्रेड रुपीज़ से आपको अकाउंट ओपन करना है। फिर आपको वॉलेट बैलेंस भरना है, आप जितना वॉलेट बैलेंस भरिएगा उस उतना तक आप शिपमेंट करिएगा। फिर आपको जब भी आपका वॉलेट बैलेंस जब भी आपका ख़त्म हो जाएगा तो आपको फिर से रिचार्ज करना है। तो कुछ ऐसे सिस्टम है। तो आइए देखते हैं एक डेमो अकाउंट, आपका पैनल कैसा होगा, अकाउंट कैसा होगा और कैसे आप इस्तेमाल कर पाएंगे। चलिए स्क्रीन पे देखते हैं।
दोस्तों, ये है ई कुरियर्स डॉट कॉम की website. मैं आपको यहाँ पे एक डेमो अकाउंट दिखाऊंगी और डिटेल्स में बताऊंगी कि आप कैसे ऑर्डर शिप कर सकते हैं। उसके पहले आइए देखते हैं यहाँ पे website में कुछ डिटेल्स मैं आपको बताना चाहूँगी। और यहाँ पे देखिए राइट हैंड साइड में ई शिप्स अकाउंट पे जाके आप अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं, न्यू न्यू अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं और यहाँ से आप लॉगिन कर सकते हैं।
तो अगर आप website से डायरेक्टली अकाउंट ले रहे हैं तो आपके सारी सुविधाएं जो है, बेनिफिट्स जो है यहाँ पे नहीं मिलेगा। तो अगर आपको सारी सुविधाएं चाहिए, सारी बेनिफिट्स आपको लेना है, प्रिविलेज्ड अकाउंट लेना है, तो आप हमारे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दिया हुआ है, आप वो लिंक में अपना नेम और डिटेल्स आप भर दीजिए। तो आपको ये ई courier से कॉल आएगा और फिर आपके मेल आईडी पे एक लिंक आएगा, कस्टमाइज लिंक, जिसको ओपन करके आपको रजिस्टर करना है और फिर आपको लॉगिन डिटेल्स भी मिलेगा, जिस लॉगिन डिटेल्स से आपको लॉगिन करना है। और इसमें अगर कोई भी इशू हो रहा है, कोई भी शिपमेंट रिलेटेड या कोई भी इशू हो रहा है, तो आप एक्स्ट्रा सपोर्ट आपको मिलेगा। नॉर्मल यूज़र अकाउंट में जो लिमिटेशन रहती है वो इस प्रिविलेज अकाउंट में नहीं रहेगा, कोई भी लिमिटेशन नहीं रहेगा, ऊपर से एक्स्ट्रा सपोर्ट आपको मिलेगा। अकाउंट क्रिएट करने के बाद आप वॉलेट में मिनिमम फाइव हंड्रेड रुपीज़ डाल के स्टार्ट कर सकते हैं। लॉगिन करने के बाद आप देखिए यहाँ पे लेफ्ट हैंड साइड में ऑप्शंस आ रहा है डोमेस्टिक, इंटरनेशनल, इंपोर्ट्स, मूवर्स और पैकेजिंग। फिर राइट हैंड साइड में देखिए कुछ कुछ इंपॉर्टेंट जो न्यूज़ है यहाँ पे अपडेटेड है, जैसे एंट्री एंड स्टैट्यूटरी टैक्स जो है हर टैक्स हर स्टेट का वो एप्लीकेबल होगा। फिर यहाँ पे देखिए एक न्यू अपडेट शो कर रहा है कि डॉट जॉट और गति courier में स्पेशली अभी इशू चल रही है, टेक्निकल इशू चल रही है।
तो इसमें उनका website जो है डाउन है, स्पेशली ट्रैकिंग अपडेट आप नहीं देख सकते, नहीं ट्रैक कर सकते आपका शिपमेंट। तो उसके लिए बेटर है कि आप दूसरे कोई कुरियर आप यूज़ कर ले। अभी देखते हैं यहाँ पे आप शिपमेंट कैसे कर सकते हैं। यहाँ पे आपको देखिए फॉर्म कलेक्शन पिन कोड यानी कि पिकअप पिन कोड और टू डेस्टिनेशन पिन कोड। तो आपको यहाँ पे फॉर्म में आपका पिकअप पिन कोड भरना है और डेस्टिनेशन पिन कोड आपको यहाँ पे भरना है। जैसे कि मैं यहाँ पे एक अमेज़न ऑर्डर का ही दिखा रही हूँ, सेल्फ शिप का। तो यहाँ पे मुझे पार्सल जो भेजना है कानपुर उत्तर प्रदेश में, तो यहाँ का जो पिन कोड है ये पिन कोड मैं यहाँ पे डेस्टिनेशन पिन कोड में भर रही हूँ। फिर उसके बाद मुझे सिलेक्ट करना है वेट और मुझे कुरियर टाइप सिलेक्ट करना है, ये पार्सल है या डॉक्यूमेंट है, तो पार्सल है ऑब्वियसली। और यहाँ पे वेट मैं 500 ग्राम्स दे रही हूँ। उसके हिसाब से मुझे मेरे पैकेज जो होगा शिपमेंट पैकेज, लेंथ, हाइट और वेट मुझे देना है। और यहाँ पे कुरियर पर्पस, ये पर्सनल यूज़ के लिए है, कमर्शियल यूज़ है जो आपको भरना है, कमर्शियल यूज़ आप मुझे यहाँ पे भरना होगा। फिर यहाँ पे देखिए cash on delivery भी आप यूज़ कर सकते हैं, तो अमेज़न के थ्रू है और सेल्फ शिप, तो मुझे प्रीपेड ही यहाँ पे चूज़ करना होगा और प्रोडक्ट वैल्यू भी मुझे यहाँ पे देना है। फिर सर्च एंड बुक में क्लिक करना होगा। अभी देखिए इसके बाद क्योंकि ये एड्रेस जो है, जो पिन कोड मैंने दिया है वो, वो पिन कोड में सारे कुरियर्स अवेलेबल नहीं है। जो जो कुरियर्स अवेलेबल है उसका ही डिटेल्स यहाँ पे देखिए राइट हैंड साइड में शो कर रहा है। जो थ्री प्लस डेज मत ट्रांजिट दिखा रहा है, मतलब तीन दिन से ज़्यादा ही ट्रांजिट लगेगा। और लेफ्ट हैंड साइड में आप देख सकते हैं कि one to two days transit है और two to three days transit का दो अलग-अलग कॉलम है। तो यहाँ पे अगर, अ, ये pin code, destination pin code मुझे जहाँ पे भर, भेजना है शिपमेंट, वो अगर वन टू टू डेज़ या two to three days transit के अंदर आता है तो यहाँ पे कुरियर शो करेगा। लेकिन यहाँ पे लेफ्ट हैंड साइड में देखिए टोटली ब्लैंक आ रहा है, तो मुझे थ्री प्लस डेज़ ट्रांजिट का, का जो कुरियर ऑप्शन है वही मुझे सिलेक्ट करना होगा। तो यहाँ पे जो कुरियर मुझे शो हो रहा है, यहाँ पे देखिए एक्सप्रेस बीस, ई कॉम एक्सप्रेस, और देखिए दो कुरियर का यहाँ पे रेट भी अलग-अलग है। एक्सप्रेस बीस में रुपीज़ वन ज़ीरो नाइन मुझे पड़ रहा है, तो मैं यही सिलेक्ट करूँगी। ए फ्री पिकअप में सिलेक्ट करना होगा। देखिए एक यहाँ पे विंडो ओपन हुआ है, टैक्स फॉर्म्स आपको देना है, पैकिंग एंड प्रिंटिंग आपको करना होगा कुरियर का, और क्या-क्या प्रोडक्ट्स आप नहीं भेज सकते कुरियर के थ्रू। देखिए यहाँ पे अगर आप वॉलेट बैलेंस नहीं रखेंगे तो आपको ये ऐसा मैसेज शो करेगा, sorry there is not enough balance in your wallet to place this booking, kindly refill your wallet to proceed with this. आपको हमेशा वॉलेट में बैलेंस रखना है, तभी आगे आप प्रोसीड कर पाएंगे। जैसे मैंने पहले भी, अ, इस वीडियो में मैंने इन्फॉर्म की है।
तो अभी मैं डेस्टिनेशन पिन कोड, अभी सपोज़ कि मैं दिल्ली का मोती बाग का ही कोई पिन कोड मैं यहाँ पे दे रही हूँ। फिर मैं यहाँ पे सर्च करती हूँ तो देखिए यहाँ पे क्या क्या कुरियर ऑप्शन शो करेगा। देखिए यहाँ पे one to two days transit में ई कुरियर्स का फेडेक्स का जो स्टैंडर्ड ओवरनाइट का ऑप्शन आ रहा है, देखिए रुपीज़ सिक्सटी फाइव है फाइव हंड्रेड ग्राम्स के लिए। तो यहाँ पे आप चेंज कर सकते हैं, प्रोडक्ट वेट आप वन के जी कर दीजिए। फिर देखिए यहाँ पे जो है one to two days transit में फेडेक्स के थ्रू आप अगर स्टैंडर्ड ओवरनाइट पार्सल भेज रहे हैं तो रुपीज़ वन ट्वेंटी नाइन आपको पड़ेगा चार्ज। फिर वैसे ही two to three days transit है, थ्री प्लस डेज़ का भी ट्रांजिट है। तो यहाँ पे देखिए एरामेक्स का भी ऑप्शन आ गया है, डॉट जॉट का भी ऑप्शन आ रहा है। अब प्रोडक्ट वेट दो के जी आप सिलेक्ट करेंगे तो देखिए यहाँ पे क्या क्या डिटेल्स आ रहा है। फेडेक्स में आपको टू फिफ्टी सेवन पड़ रहा है, डॉट जॉट में टू नाइन्टी फाइव। सरफेस का भी देखिए यहाँ पे ऑप्शन आ रहा है रुपीज़ वन ट्वेंटी सिक्स। तो आपके पास ये एक ऑप्शन रहेगा कि कम शिपिंग चार्जेस में आपको अगर पार्सल सेंड करना है तो आप सरफेस भी यूज़ कर सकते हैं। तो अभी आपको वॉलेट रिचार्ज करना है तो आप वॉलेट में आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए जैसे आप दूसरे वेबसाइट का भी वॉलेट आप यूज़ करते हैं, जैसे आप अमाउंट डालते हैं तो वैसे ही आपको रिफ़िल वॉलेट में आपको क्लिक करना है। ये refill wallet with below mention, यहाँ पे ड्रॉप डाउन से आप कोई भी अमाउंट सिलेक्ट करेंगे, यहाँ पे ऑटोमेटिकली पेमेंट पेज ओपन होगा। नेक्स्ट करके आप पेमेंट कर सकते हैं। अभी यहाँ पे देखिए माई ऑर्डर्स का सेक्शन है, आप माई ऑर्डर्स पे क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे स्टेटस के साथ कब आप शिप किए थे वो डेट के साथ सारे डिटेल्स यहाँ पे शो करेगा। किस किस कुरियर से आपका शिपमेंट हुआ है, चार्जेस कितना पड़ा है, वो सारे डिटेल्स के साथ। अब देखिए यहाँ पे अगर आपको इंटरनेशनल शिपमेंट करना है तो आप क्या करेंगे, एज़ यूजुअल आपका फॉर्म में आप अपना पिन कोड, पिकअप पिन कोड भरिए। फिर आपको डेस्टिनेशन कंट्री आपसे सिलेक्ट करना है, कौन से कंट्री में आपको अपना शिपमेंट भेजना है। फिर यहाँ पे आप डॉक्यूमेंट या पार्सल वो कुरियर टाइप आपको सिलेक्ट करना है, फिर वेट सिलेक्ट करना है, फिर वैसे ही लेंथ वेट हाइट आपको सिलेक्ट करना है, फिर कुरियर का पर्पस आपको सिलेक्ट करना है और प्रोडक्ट वैल्यू यहाँ पे आपको भरना होगा। फिर वैसे ही आप देखिए यहाँ पे, तो यहाँ पे दो ऑप्शन आ रहा है, three to five days transit में आप ई कुरियर्स के थ्रू ही कोई ट्रस्टेड पार्टनर के थ्रू आप बुक कर सकते हैं शिपमेंट, इंटरनेशनल शिपमेंट आप बुक कर सकते हैं। Five to seven days transit में आप एरामेक्स भी बुक कर सकते हैं इंटरनेशनल शिपमेंट के लिए।
दोस्तों उम्मीद करते हैं कि इस सर्विस से आपका शिपिंग में जो प्रॉब्लम आ रहा था कुछ हद तक सॉल्व होगा। जिन्होंने ऑलरेडी ये सर्विस लेने के लिए फॉर्म भरे हैं उनके लिए मैं बता दूं कि आपका डिटेल्स ऑलरेडी हम शेयर कर दिए हैं, तो आपको या तो कॉल आ गया होगा या फिर बहुत जल्द कॉल आने वाला है। जब आपको कॉल आएगा आप उनसे सारे डिटेल्स आप ले लीजिए, अपनी तरफ से आप समझ लीजिएगा। अगर आप नए, अगर आप नए हैं और आपको भी Shipping Service चाहिए तो आप फॉर्म भर दीजिए, डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक है। और अगर आपका कोई भी डाउट्स है, कोई भी सवाल है, हमें कमेंट करके ज़रूर पूछिएगा। और अगर आप नए हैं हमारे चैनल में तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ और इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए आप सबका समय शुभ रहे।